नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं buxarkhabar. आपके सामने भगवान हनुमान की आकर्षक प्रतिमा है जो प्रत्येक वर्ष बुढ़वा मंगर के दिन बक्सर में निकाली जाती है। बुढ़वा मंगर शब्द सुनकर आप थोड़ा आश्चर्यचकित हो गए होंगे अगर आप बक्सर के रहने वाले नहीं हैं। आपकी जानकारी के लिए हम बता दें, होली के ठीक बाद पड़ने वाले पहले मंगलवार को बक्सर में महावीरी पूजा मनाया जाता है। इसे लोग बुढ़वा मंगर के नाम से भी जानते हैं। इस त्यौहार का उत्साह सामने का दृश्य देखकर आप अनुमान लगा सकते हैं। आइए पहले ध्वनि सुनते हैं, फिर आगे की चर्चा करेंगे। इसे बक्सर के लोग महावीरी पूजा के नाम से भी जानते हैं। कुछ लोग इसे बुढ़वा मंगर भी कहते हैं। सामने के इस दृश्य को देखिए, इसमें लोग पारंपरिक अस्त्र शस्त्र का प्रदर्शन भी करते हैं। एक युवक भी डंडा भांज रहा है और उसके सामने एक नन्हा बालक भी। आप समझ ही सकते हैं, लोगों में इस त्यौहार को लेकर इतना उत्साह रहता है, उसका अनुमान लगा पाना मुश्किल है। अगर आप कभी इसमें शामिल नहीं हुए हैं तो सिर्फ दृश्य देखकर पूरी स्थिति का अंदाज़ा आप नहीं लगा सकते हैं। अमूमन बक्सर के लोग buxarkhabar के इस वीडियो ग्रुप से जुड़े हुए हैं, इसलिए उन्हें इस सभी बातों का अंदाज़ा है। जैसा कि हम आपकी जानकारी के लिए बता दें, शहर के विभिन्न वार्डों से कई अखाड़े महावीरी पूजा के दिन, बुढ़वा मंगर के दिन अखाड़े झांकियां लेकर निकलते हैं। इस दौरान लोगों को केसरिया, भगवा, पीले रंग का साफा बांधा जाता है। लोग उत्साह से इसमें शामिल होते हैं। इस वर्ष तो एक ऐसी झांकी बनी थी जिसकी खूब चर्चा रही। आपके सामने वही झांकी है, काशी विश्वनाथ मंदिर। इस मंदिर को एक स्वचालित ट्राली पर बनाया गया था जिसे नगर में भ्रमण कराया गया। आप इसको देखेंगे तो ठीक जैसा कि आप जानते हैं, बनारस में काशी विश्वनाथ का मंदिर सोने के पत्थर से ढका हुआ है, जिसे स्वर्ण मंदिर के रूप में भी लोग जानते हैं। ठीक उसी के रंग में इस मंदिर को बनाया गया था। इसकी आकृति देखकर आपका मन बरबस आकर्षित हो जाएगा। इस झांकी को इसीलिए हमने यहाँ आपके लिए कुछ ज़्यादा ही सहेजा है, जिसे देखकर आप इस आकर्षक पंडाल के तरफ ध्यान दें। बाहर ही जितनी खूबसूरत कलाकृति थी, अंदर भी उतनी ही विहंगम प्रतिमा। उसके अंदर नंदी भी थे, सामने बैठे भगवान शिव बाल रूप में।
साथ ही उनके बगल में बैठे हनुमान। अब आपको हम कुछ और झांकियां दिखलाएंगे। फिलहाल आप उत्साह के इस क्षण का एक और नज़ारा देखिए। देर शाम शहर में जब विभिन्न अखाड़ों की झांकियों के साथ लोग निकले तो पूरा शहर श्रद्धालुओं से पट गया। उत्साह का यह आलम आप महसूस करते हैं, कर सकते हैं, जिसे हम शब्दों में बयान नहीं कर पा रहे हैं। भगवान की आकर्षक झांकियों, हालांकि यहाँ कई झांकियों को हमने बारी बारी से सहेजा है, लेकिन ऐसा हो सकता है कुछ हमसे छूट गई हों। आइए एक स्वर लहरी का फिर आनंद लेते हैं और युवाओं द्वारा किए जा रहे कर्तव्य को भी देखते हैं, फिर झांकियों की बारी बारी से चर्चा करेंगे। अब mahaviripuja को लेकर के बनाई गई आकर्षक झांकियों के दृश्यों को एक बार आप देख लीजिए। छोटे हनुमान भगवान शिव के की आराधना करते हुए, जलाभिषेक करते हुए, वहीं भगवान हनुमान की एक ऐसी प्रतिमा जो वीणा बजाते हुए, यहाँ भी आप देख पा रहे हैं भगवान शिव की आराधना करते हुए बाल हनुमान, साथ ही साथ एक विशाल आदमकद प्रतिमा रौद्र रूप में भगवान हनुमान। इन झांकियों को देखकर लोग भाव विभोर हो जा रहे थे। हमें उम्मीद है आप भी इन दृश्यों को देखकर बक्सर से दूर होने के बावजूद भी अपने शहर से जरूर जुड़ जुड़ गए होंगे, इसका आनंद ले रहे होंगे। इस सिलसिले में शहर के गोलाघाट के समीप रहने वाले एक पूर्व वार्ड पार्षद से बात हुई जो बड़ा अखाड़ा ग्रुप से जुड़े हुए हैं। उनसे बात हुई तो बातचीत के क्रम में उन्होंने बताया 1925 से यह परंपरा चली आ रही है। जब शहर में प्लेग फैला था तब झून बाबू के नेतृत्व में एक बड़ा अखाड़ा निकला करता था। जिस इस बुलेट एपिसोड के सबसे प्रारंभ में जो हमने धातु से बनी भगवान हनुमान की प्रतिमा दिखाई थी, वही बड़ा अखाड़ा जो सबसे शहर का पुराना अखाड़ा है उसकी प्रतिमा थी। फिलहाल आप इनकी बातें सुनिए।
ए, गोला बाजार बड़ा अखाड़ा जी।
ये बड़ा अखाड़ा है। तो क्या पहले यही अखाड़ा था कि इससे पहले भी कोई अखाड़ा था?
ना, हम लोग बड़े झून बाबू के झून बाबू के साथ हम लोग को ये परंपरा से माने ये अब तो विकसित हो रहा है हर वार्ड से, लेकिन पहले बड़ा अखाड़ा में झून बाबू का चलता है, इसके बाद गोला बाजार के।
गोला
जी।
कितने वर्ष हो गए यहाँ पर?
सौ बरस के लमसम। दो हज़ार उन्नीस सौ पच्चीस से स्टार्ट है।
क्या नाम है आपका? लोगों का कहना है संतावन वर्ष हो गए।
हाँ तीन साल और होगा तो हम सौवा साल इसको हम बनाएंगे।
क्या नाम है आपका?
बजरंगी प्रसाद भूत पूर्व नगर परिषद है।
क्या है?
हालांकि बदलते समय के साथ अब ऐसे त्योहारों, उत्सवों में लोगों की रुचि कम होती जा रही है। इस वजह से उस पारंपरिक आयोजन अब सिर्फ ग्रामीण इलाकों में ही कहीं-कहीं देखने को मिलते हैं। उसमें अपना बक्सर आध्यात्मिक नगर है, इसलिए यहाँ इसकी झलकियाँ दिख जाती हैं। आप सभी को mahaviripuja की शुभकामनाएं। हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आप सभी को धन्यवाद।